मुझे बानी बहुत नारूफ रजल को रहे है अपने जमाने के नई गजल का जो पूरा दोर है यह वो गजल जो संसाठ के बाद लिखिये और जो लोग भारूफ यह सबसे रोशन जमाना वही है साथ उसाप्र है और असी का बानी ने जिन्दगी निजबतान मुक्तसर पाई अपने तूसरे साथियों के मकाबले में बहुत देखने में तो बहुत सहत्मंद जानदार इंसान लगते थे लेकिन जो मौत उनकी वाके हुई कहा जाता है ओवर मेडिकेशन की विपकेश्फा नहीं कि नहीं गुए थे फी पाकिस्तान में पाकिस्तान में पाकिस्तान में तो सबसे मारूफ यह रुप दिया लिया और नहीं खजिल के शौरान है और हिंदोस्तान में जाहर है कि अ हर्वान आजमी बश्र नमाज असन नईम विमल कृष्ण नश्क मनमुहन तल्ख और चैजंग है वानी में और यह सब्सक्राइब कर दो लेकिन पार से अपिस्तान स्फेद से वस्ते नहीं है अधरिश्थ कृष्ण का अधर्ट इस सब्सक्राइब कि किताब हर्फ मुदबर शाय हुई थी तो किताब लेकि आए थे पर दोस्तों तो फ़तन पेश करने के लिए आदमी बहुत बानी गर्चे उनमें खुद पसंदी शायद जादे थी लेकिन जबर्दस्त आदमी थे बजाहिर उनमें आम शायरों का कोई अन्दाज नहीं नहीं से अपने अंदाजों अत्वार से बहुत संभली हुई और बहुती मुनज्दम शक्सियत के मालिक थे हुए या दिल्ले में अगालबन वो कोचिंग इंस्टिटीट को इन्होंने खोल रखा रहा है क्लासेज लिया करते हैं यहीं उनका पेश्चा था शायर वो गाहरे के गर लिए तो एक तो यह था कि बहीं नए मैलानात क्या पैदा हुए वक्त के तद्दीली के साथ साथ तरक्रुक्सं तहरीक के शौरा जब उन्तर को हुलत के आसा हुए कि नमाया होने लगे उस वक्त नई शायरी हैंने मज्रू के घजल और फैस के घजल और जजबी और मजाज हुए इन लोगे घजल के बाद का पूरा दोर जो रहा है हफीज जहीर काश्मीरी और क्या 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 शौरा अच्छासा वो जुमाने के बागई मख्तूम और यह सब उसके बाद का जो दोर है देखें तो सची बात यह है कि आप देखें तो एक नए मैलानाथ से मुराद यह है कि जब लोगों को आडिया रोजिस दिल्चस्पी खत्म होने लगी और रफता रफता यह ख्याल हुआ की इनसान जिंदेगी गुजारता है अपने आप मोल जाओ होने है सबस्यादा बैरोनी तरह सब्वरारा प्यार शाइरी में इसके खळमबारेक्टेशन ब़्ये चाहिकी जाए मकसदी शारी की जाए इफादी शारी की जाए यह सब बातें चलती नहीं इसने की शायर मार्द सब्सक्रा ने ज कहा थैए कि शायर ओरीजनल सोते हैं खाल और अहम्द मुश्टाक शहजाद अहम्द और सलीम अहम्द और उसके और जो उनके महासरीन रहे हैं अहम्द फराद वगरा हिंदुस्तान में जो नाम रहे उन में सबस्यादा मेरा ख्याल है कि वकी नाम घजल के रहाद से अगर देखा जाए तो खलील साब की एज गुरूप के शौरादे थोड़े से बड़े थे बानी से खोया कि 7-8 साल का फ्रक्राव होगा है उन में बानी और जेवगवरी की अगजल यो थी वह बहुत नमाया हुई है हिंदुस्तान पर बानी के हाँ एक बात तो वह भी है कि आप देखेंगे कि य रंग भी उससे दाहिर होता है कि अर्दू घजल सिर्फ फार्सी घजल का बुए के जमीमा नहीं है फार्सी आमेज जबान में घजल कहने के रवेजे से जिसका बहुत खुब्सूरत इजार आपको अजीज हमिर्मदनी के घजलों में मिलता है या यह कि उनके बाद और मासर जिन के हां तो खुझ जफर अकबाल के आप अब रमा की शायरी जाहिए उनका पहला मजुआ चपा था उसमें देखेंगे आप फार्सी आमेज जबान गुलाफता पर तक्रम उनने तजर्बे बहुत से श्गू कर लिया थी अहमेज मुश्ताफ के आप अहमेज फरास के जबना है और उसका सबब यह था कि उनके वालिद भी फार्सी के शायद थे बर्क तकल्स था उनका चुनाचे उसी रहायत से अहमेज फरास पी शुरू में शरर्ड तकल्स रखा था हुए और घर में चुकि इनके पश्तो या फार्सी का चलन रहा होगा तो फार्सी शायरी के असाली पर खुद अहमेज फरास की ग्रफ बहुत पश्बूट थी और उनके हां बहुत असर मिलता है नौक्लासिकियत का रंग यह यह कि ऐसे शोरा जो फार्सी घजल की रवायत से भी अच्छी तरह वाकिफ थे और उससे इस्तिफार रही है था हमारे यहां बानी के सता पर तो आप देखेंगे कि फार्सी की तराकीब का नए कहना चाहिए कि उसमें कुछ सांचे जबान के वज़ा किये बहुत से मरक्राइब नए उसने बनाए यह सब हैं लेकिन यह कि उसी में एक तजरुबे के लिहाद से नए पन की जुस्तुजू बाइनी के यहां यह मालेबों कि जैसे आप उसके वासरें वे आप देखेंगे मनमःतल्ख या दुमिल कॷ्णश्ञ है या कुमारपाशी हैं मुहम्मद हल्ぎ है है इन लोगों के हाँढ मुह्मद हल्ぎ के थब महावर्ड़ की हैं लेकिन ये कि बानी के ओर्दू गजल के जो मरकबात हैं और नई तर्खी में वज़ा करने के बहुत सलिकां भी ना बानी हो तो नए ख्यालात के इजहार के बावजूद ने जजर्बों के बावजूद बानी के गजल जो है वहलार उसी नौक्लासी की नवारत के हिस्था मालूम होती है और बहुत कहीं तो इतने पुरस्रान शेर वो कहता है मुझे उसके कुछ शेर बहुत पफसंन है मिसाल के तौर पर एक शेर उसका जब यह तो मुझे जब भी आदाता है तो मैं सोचता हूं कि शायद और तूह अजल में इस तरह की मिसालें बहुत आंग नहीं है ऐ सफे अबरे रमा तेरे बात एक घना साया शजर से नितला यानि धूप में जिंदगी की धूप कह लीजिए आलाद की धूप कह लीजिए उस तजरे में का ऐसा हुपसूरत इजहार है कि सफे जब तक सर पर बादल शाय हुए थे उस तक तक तो अपनी परच्छाई का सुराप नहीं मिला लेकिन जहां बादल गए रुकसत हुए सफे अबरे रमा मुंतशिर हुई उस वक्त घना साया शजर से नितला धूप पूरी तरीके से जबास्वान से जमीन के तरफ उस के बादी के यह एक पड़ी होवी उसके लेज़े में एक कहना चाहिए की बागपन एक तरही का बहुत था हर्फ मौतबर उसके बांद उसका बजब नी चुपा था था दूसरा एरृती था कि साब रंग यहीं पहुए तरह मैं लिज्जा हुआ को शायरी अ ग्रेशशा हु खुबी इतियाब आहमद मुश्ताफ के घजल, जफर अखबाल के घजल, सलीम एहमद के घजल, आहमद फराद के घजल, इन सब को अलग अलग पहचान सकते हैं, यह जो बात में कहा जाने के नए शोरा के हां, जिस तरह के मजामीन मिलते हो, जिस तरह इजार की जो शकले मिलती हैं, और वही गिंदी के चुछ मसालें हैं, तनहाई और बेसंती और गुम शुदगी और एक कहना जाहिए कि माजी से बिल्कुल एक कटने के बाद रास्ते का ताईयों भी नहीं भटक रहे हैं, तो इन तरह के चड़बू के तकरार आपको बाइनी के हां दिखाई नहीं द अजिए नहीं देल्वी के घज़र महमद अल्वी के तो भी इंतकानुत और आपको बोलें, सब मोई उनको बाहा हाथ सुना होगा, उनके अशाद कभी धोका नहीं होता था कि ये उनका शेहर है आफली नहीं है, हर एक का रग़ अन्ग अपना अला रगत था है, तो बादी क कि बिल्कुल ऐसा लगता था कि जैसे वो अपने रंग का बहुत मुंफरिद शायर है और जाहरे की जिस तरीके से वो शेयर के रहा है और जितने कुदरत उसको हासिल है तर्कीमें वजा करने पर एक नया जबान का एक नया साचा इजाद करने पर वह बहुत गार बहुत है मज उसको आज़ा होता है घजल में इसी लिए बार बार मेरे जहरे में यह बाती है पता नहीं कि कि हमारे जमाने का अस्ल जो मिजज है वो नजम से अधा मनाजबत रखता है वजल के मुखादें कि घजल में एक एब है और वो यह है कि मजमुस साम जो बात कही थी कि घजल एक बड़ी कटर सिंफ है यह निकि तब्दिली के बावजूद घजल का रंग अपना पुराना रंग जो होता है रवायत का रंग जो होता है रवायती शेर आप कहेंगे आप पढ़े कभी हसन नहीं तो इशार पढ़े शाह व्याकरी का इशार पढ़े सलीम हमद के शेर आप पढ़े लज़र अफ्बा एक अलग रंग निकाल लिया तो बानी भी उन उन शोरा में था एक बात और जो यहां कही जा सकती है वो यह है कि कि अ हमारा योमें आजादिये के बाद यहां पासाद्ट है तो मिलक बंगए एक मुल्क के दो नहीं बहल की तीन मुलक सकतो बने थे लेकिन ये कि रवायत थोड़ी इस तरह तक्सीम हो जाती है कि आप ये कहें कि भई फैस की शायरी अब लाजमन उस पर एक ऐसा रंगावी होगा कि एक दूसरे मुल्क की शायरी दिखाई देंगी सर्दा जासी के में खाबले में ऐसा तो नहीं होता फिराख के साथ आप नाम नहीं इंतजार सेंटे साथ रसुल रहतर का नाम आएगा तो यह कहां याद आता है इसलिए मैं इस तक्सीम के बहुत हक में नहीं है रवायत को इस तरीके से कभी नहीं देखना चाहिए नहीं गजल के रवायत के बारे में आप जब गवर करें तो आपके जहन में एक साथ ह हैं कि यह सारे नाम आते हैं मेरे जहनु तेप नएशा और नासिर काजमी और खर्णा वान आजमी इन सब के नाम यह जो शुरा हुए है और सरहत को फाघ्वह लोगा फ़ा जो शुरा हुए उनके नाम एक साथ तुनांचे बानी के साथ भी मुझे जाहरे कि सारे यह शौरा बात बेज़ाद उसको शुरत मिली और उस्वरत के असबाब भी कुछ मुझे मुझे दिखाई देते ही इनों के मकाबले हुँ उनके हैं परफॉर्मंस बहुत है जोने लिए गा दूसरा सहले मुंतरा जबान बहुत आसान है तो हर नौसिथिया भी चाह समझता है कि वो उनके रंग कोया की शेर करेंगे अच्छों बड़ी खुब्सूरत शेर्ट हैं इसे अंदाज में तो बानी का यह है कि अपनी रवायत से इस्तिफादी के बावजूद अगर आप देखें तो वह उन शायों में जिनके आहां रवायत के साहे में सफर करने के बावजूद अपनी तखलीकियत अपना एक इन्फरादी रंग भी नुमाया होता है और बहुत जल्दी पहचान लिया रहता है मिसाल के तो पर उसके देखें कुछ एक घजल के कुछ शेर मैं आपको सुनाता हूं अब यह है देखें मारूब अजल है उसकी कुछ नकुछ साथ अपने ये अंधा सफर ले जाएगा कुछ न कुछ साथ अपने ये अंधा सफर ले जाएगा पाओं में जंजीर डालूँगा तो सर ले जाएगा हमारे जमाने का जो सिलसला है अंदर अंदर येक बैएक उठेगा एक तूफान भी सब निशाते नफा सब रंजे जरद ले जाएगा अंदर अंदर ये बैए उठेगा एक तूफान भी सब निशाते नफा सब रंजे जरद ले जाएगा अब निशाते नफा रंजे जरद ले जाएगा अब निशाते नफा रंजे जरद ले जाएगा अब निशाते नफा क्रामन में भर ले जाएगा क्या खुद्र थे जबान पर देखियो यजि कि क्वाफ़ी का जिस तरीक इसंहें इस थमाल किया है घूंका है शेहर के सबसे बाजार-नि बौनता है कि अजीन मैंगUI वो घर ले जाए गा फराख साब का बहुत मशूर शेर है कि वो पुच्चा रूकश जन्नत हो घर है घर फिर भी या विराख अजरबाश का एक क्या एक घर से तंगा के बहुत शेर के शेर में तुम आतो गए हो किस किस को बताओ के घर की क्यों नहीं जाते या यह कि इस तरह क अशार है कि क्या क्या ना हमें घर की उदासी से गिला था अब शेहर में आए हैं तो हैरान खड़े हैं तो यह एक अजीव गरीब तजाद हमारे जमाने की दिनलगी का लेकिन यह शेर देखिए भूमता है शेहर के सबसे हसी बाजार में एक अजियतनात महरूमी वो घर ले अब ना लाएगा कोई इसका पता मेरे लिए अब यह रंग बड़ी हत्तक आप ज़ावर मेरी खबर ले जाएगा जफ़र अक्वाल का एक शहर में जिस लगता है जहां वो कहते हैं कि सब दोस्तों से मेरी लिलाई है इन दिनों मुझको तुब आज शहर से बाहर उतार दें जो जो जारा रहे हैं पिक्शर पर और वह जारे जिसी तो वह तो एक है उनके हां के संधीर्गी और मज़ा का मफ़ूम आपस में गर्मड हो गया है वह पता नहीं किलता लेकिन बानी के हां तो एक लहजा बहुत एक संधीर्गी का मतानत बहुत है और इस तरह के अजह में उसके लेकिन इसमा नयापन ताज़की कैसी है इसके इसक्दर खाली बैठा हूं अपनी जात में कोई ज्हूंका आएगा जाने किधर ले जाएगा यानि एक तनहाई का बेचारगी का बेवसी का इसास भी है अकेले पन का लेकिन उसी के इसासात यह भी कि कोई ज्हूंका आएगा और जाने किधर लेके चला जाएगा तो यह आशार आपने दे तजर्बों का बयान दिखाई देता है मालू होता है कि हमारे जमाने कोई शफ इस हैद की रूदार बयान कर रहा है इस हैद की कहानी लिख रहा है एक और खजल देखें सामने आ ले सिल्सला रोशन तजस्स का इधर मेरा भी है सिल्सला रोशन तजस्स का इधर मेरा भी है ऐ सितारो इस खला में एक सफर मेरा भी है यानि अपनी इजात मुझे गालिब के एक शेर बहुत प्रसंद है जो मुझे वागी मैंने पता है नहीं कितने लम्हों में खमोशी और तनाई को शेर को दोराया होगा है कि अपनी हस्ती ही से हो जो कुछ हो आगही गर नहीं है गफलती से वो इंसान का आखरी मुखदर है और एक कहानी मुझे वहत पसंद है जो छोटी सी कहानी इसने में सुनाए गए ताम आपको भी स्वामी रामकृष्ण प्रवहंस के वचनमाला जैसे सूफियों की हिकायते मिलती हैं दर्वेशों की उसको सुनकी किताब है मैंने बलकि उसकी एक दिल्द खरीद के इंतजार साबको तो वतन पेश की ती कि आप जातक को आजबा चुके और बहुत सी कहानी आपने पुरान जो हमारे जो महा काव्जे हैं महा भारत और लेकिन आप यह देखे की पुराने दर्वेश्यों से गयाने श्रत के मौमें थे जैसे हमारे हैं हिकायते हैं शिकारणामे हज़त्वाज़ा बंदनवाद देश्वग्रास के एक कहनी है कि मरत्वा एक पंदा सफर कर रहा था हव जना उसके मस्तूल पर नींद आ गई ठका हुआ ता सो गया अब वो जहाज चल पड़ा उसी आलम में और फिर यह बागे जब आख खुली उसकी परिंदे की तो सोचा कि यहां तो किसी तरफ ना हडियाली दिखाई देती है ना खुश्की अपना बसेरा छोड़ा है तलाश में एक संत में गया दूसरी संत में गया तीसरी संत चौती संत चारो संतों में गया जहां तक गया पानी की चादर मिची हुई है अखीर में ठक करके वापस मस्तूल पर आता है अपने परों में अपनी चौश डबा के फिर सो जाता है नहीं गया कि आखरी सहारा इंसान का उ की अपनी जात होती तो देखे ये पूरा जो पूरी घजल जो है सिल्सला रोशंट अजस्स का इधर मेरा भी है ऐसे तारो इस खला में एक सफर मेरा सितारे मतायन करते हैं हमारी जिन्बिगी के सफर को गोया कि हमें रास्ता दिखाते हैं लेकिन ये कि एक सफर भूभी होता है जो हमारी जालक अपना मुकदर आप होता है चार जानिब खेंच दिए उसने लकीरे आख की मैं के चिलाया बहुत बस्ती में घर मेरा भी है जाने किसका क्या छुपा है इस धुए की सफ के पार एक लंगे का उफक उम्मीद भर मेरा भी है राय ऐसा देखकर सब खुश थे फिर मैंने कहा राय ऐसा देखकर सब खुश थे फिर मैंने कहा सोच लीजे एक अंदाज नजर मेरा भी है यह दुनिया लोगों को बहुत आसान निकाई देती है लेकिन बहराल एक रास्ता वो भ जिसको आदमी ज्यानबूश के कभी कि भी जिसका इंतखाब करता है जीने मरने का जुनूब दिल को है बानी बहुत आस्मा एक चाहिए मुझे को के सर मेरा भी एक बानी का यह अंदाज जो हैं आपको बहुत मुझे दिखाई देदा उसी तरीके से उस जमाने के हिंदोस्तान मुझे वजल कही जा रही थी इर्फान सिद्धिगी की शायरी से ताहरूस तो निस्बतना बेर में हुआ लोगा गर्चे अपने जितने भाकमाल जो गिरफ्त थी उनकी अपने रवायत पर वह गद गायर मामूली लेकिन उसी मुझे अपने जमाने को बिस्ते रखम करने की कोशिश की है तो एक अलग अदाव लेकिन अगर आप देखें तो उस रहत की जतने मुम्ताब घजल हो हैं खुद आप देखें तो शेर्यार के घ लेकिन उस जोने में शुरू में जब उनी लेखें झाही तो रवायत का ऐसर कुछ जरगत से जहाराऊ था फुषब इस तरही के मिस्रेवी भी उनने तरही के खंद ऐकने न अशन準 आ भी कोशी को एको कुछ यह ज्यादा है कहीं कुछ कम है वह अच्छे करते हैं कि लेकिन बानी बहरालाग को उन्शोरा में दिखाई देता है जो अपनी रवायत से क्रिष्टा रखने के बावजूद अपना रास्ता अलग निकाल लेती है और एक तस्थिंद की खुदसरी उसके हां दिखाई द लिखाई देगा है तो बानी की घजल उस तरह की द्वाने के जो मिसायल नहीं है आं हमारे जमाने के शूरू में जैसे शौरा में हिज्रत के मौजुको गजल हो या नजम हो दोनों में बहुत बाधा था और इधर से उधर गये थी शौरा वो घर से इधर आए कि वे नासर का अदमी के गजल जिसमें हिज्रत का बयान रात का बयान उजड़ी हुई महफलों का बयान क्या खबर इस मकाम से बुज़े हैं कितने कारमार होया कि वो तजर्बा जो होता है आदमी का एक सफर करता है अमबाला के रहने वाले से नासर काजमी एक नजम भी बहुत अच्छी उन्हों अपने शहर को टेक थी अमबाला एक शहर था सुनते हैं अब भी है मैं हूं उसी मीटे हुए कड़िये के रोशनी उसमें जो बयान है मुरगावियां तली हुई कीतर भुने हुए खस्ता कबा और सीख के वो नान रौगनी है नि बाजानों का जिकर है वहां की चैल पहल का कैसी रोशन कैसी मिली जुली तहजीम हिंडों की मुसल्मानों की सिक्टों की सबकी और देखते देखते कान में सब की दुनिया कैसी बजल गई तो मुझे तो वो दुनिया बेराल अब भी सब्सक्राइब देंगे और नोगया भी गोया की सदाए शिकस्त मैं हूँ अपनी शिकस्त की आवाज जिस तजर्वेस गालिप उन्जी सदी में घुजरे थे जब तुद्धों में तसादम हो रहा था एक जाहरी कि हमारे गवाने में उस तसादम ने दूसरी शक्त प्यार क कैये के एक किस्टागो है अपनी घजल के वास्ते से और बहुत तुम्दा शेर उसमें कहे जमा मका थे मेरे सामने बिखरते हुए मैं धेर हो गया तूले सफर से तरते हुए एक उसका लहजा जो है आप देखें पे एक खास तरह का मुझे तो नई घजल की पूरी रवायत और दो शायरों का अक्स बहुत गहरा दिखाई देता है नई घजल की का सफर जहां से हम शुरू कर एक फिराख का दूसरा यगाना का फिराख की घजल में भी आते हैं रात का बयान तन्हाई का बयान उदासी का बयान इनसान की बेबसी का बयान बहुत अजीब औ गरीब है महबत में हिजर का बयान और उसके बाद वाहरे कि अकेलेपन का जो इनाम होता है इनसान की सोच पर उसकी फिक्र पर जो जिस पुस्म के तजर्बे जिस तरह के तसवरात वारिद होते हैं उनका बयान जैसे फिराख साब में किया है इश्किया शायरी वही मदामीन जो आपक तमाम खस्तगियों मान की है आलमें हिजर ठके ठके से ये तारी ठकी ठकी से ये राज ये गजीब और गरीब अंदाज है तो हमारे हाँ आप देखेंगे कि अच्छा कोई तक्सीम उसक्त नहीं हुई थी हिंदी रंग आपको बिसाल के तौर पर आपको बिमल कृष्णश के यहां उसके अहां रदीफों में कभी-कभी आपको भक्ती शौरा की बाजगर्श स्वाई देती है यही रंग आपको सरहत के उस पार इबने इन्शा के घजलों में दिखाई देगा इबने इन्शा के घजले जैसे कल चौद्वी के रात्थी शब्बर रहा चर्चा तरह व उन्होंने अपनी शायरी में जखे दी थी उसका गयर मामूली उससे हुस्न पैदा हुआ है क्योंकि जाहर कि यह जबान उर्दू और हिंदी एक मुश्तरका विरासत रही है मैं तो हमेशा सोचता हूं कि कभी को हमने अपनी रवाय से अलग करके अपना लखसान किया है कभी जारिक और हमेर को मेरा मैराभाई को नासर काजवी नहीं किया तो मीराभाई के बड़े धरा शैयों में थे उनकी शाहिठी के और उसका बहुत जिक्र मी किया हुद हुझ हमारे दोस्रौत इन मह्मूद थे वो कहा करते थे कि जब मैं सुबह लक्श्मी के आवाज मेरा बज अब अब उसका शेर है मनमोंतलख का कि है है रान से क्या मेरा खंडर देख रहे हो जिसका वी जो पत्थर वो ले जाये उठा करें यह एक और शेर कहता है कि हम इसलिए भी घर से निकलते हैं कम जरा जाना कहीं हो और पहुँचते कहीं है या बेमकरशनिश का अश्की घजल कशेर है कि एक मुसाफिर जा रहा था माहिया गाता हुआ गाने वाले से लिपट कर खूब रोही चांदनी चांदनी रदीफ नहीं है बड़े खुबसुरा पहुआ है वो दियोदार की टहनी पे रुख गया सा चांद हवा शले तो भी करवटें बदलने लगें यह एक काइनिटी के मे हरकत करती हुई एक पूरी तस्वीर कैसे आपके सामने आ जाती है तो यह गोया कि नए गजल में बहुत अच्छे शेर कहे गए हैं इसमें कोई शेक नहीं नए गजल वोयो ने कमाल किया हो इस वक भी हमारे आज जो शायरी हो रही है नए गजल में बिलकुल नए शेर कहने वाले में तो देख रहा हूं हिंदोस्तान पागिस्तान जो नहीं रगजल एक है आपको यह फूब भी दिखाई देती लेकिन यह कि बानी वगएर ने जो रवायत नाएं कि तो बड़ी मजबूत थे नहीं रवायत और उस रवायत पर बहरागना यह रजल आजमी सफर करते करते हैं